Hello hi everyone, hope you are keeping well. This is Vishal Masih and welcome back to my channel Economics Side. So today with the positive mood we are going to study chapter number 1, that is definition of economics, which is very interesting chapter. You will learn a lot many things. मैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पे एक्सप्लेन, एक्सप्लेन कर दूंगा, सारे कंसेप्ट्स एक्सप्लेन कर दूंगा, as well as I will also give you the important questions which may come for your examination. देखिए, सबसे पहले आपको चैप्टर की कंसेप्ट क्लैरिटी होनी चाहिए, चैप्टर में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पता होने चाहिए, और बेसिकली अगर आप इसे थोड़ा सा इंटरेस्ट लेके पढ़ते हैं तो आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे चीज़ें क्लियर होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं definition of economics. तो आप बोलेंगे ये पूरा एक चैप्टर हम definition of economics को क्यों डेडिकेट किया गया है। देखिए, इसमें बेसिकली चार तरह के जो इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत ही फेमस इकोनॉमिस्ट हैं, जिनके हम वर्क पढ़ेंगे economics से रिलेटेड। मतलब चारों के जो पर्सपेक्टिव हैं economics को लेके अलग-अलग हैं और चारों ही अपनी जगह पे कहीं ना कहीं ठीक हैं। तो यहाँ पे हम पढ़ेंगे कि मोस्ट अप्रोप्रिएट हम क्या कह सकते हैं कि व्यू economics का क्या हो सकता है, या इन शॉर्ट कह सकते हैं कि जो चार डेफिनेशन इन चार इकोनॉमिस्ट ने दी है उसमें से बेस्ट हम कौन सी ले सकते हैं। ठीक है, अब जैसे कि economics के हिस्ट्री की बात करें तो 1600 में ये बहुत ही एक, एक नैरो व्यू होता था इसका कि भैया सिर्फ और सिर्फ किस पे ध्यान दो, आप वेल्थ पे ध्यान दो, आप सिर्फ और सिर्फ किस पे ध्यान दो, वेल्थ एक्लुमेशन पे ध्यान दो, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा ले कोई भी देश वो ठीक हो जाएगा, मतलब वो डेवलप माना जाता था, या मतलब आप वो कह सकते हैं कि यही एक पर्पज़ था इकोनॉमी पढ़ने का। लेकिन अब जो चीज़ें चेंज हो रही हैं, अब क्या है, वेलफेयर को नोटिस में लाया जा रहा है। ठीक है, आपने पढ़ा होगा H D I, human development index, यहाँ आप आगे पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये सब चीज़ें क्या है बेसिकली ये इंपॉर्टेंट रखती हैं इकोनॉमी में। सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ वेल्थ नहीं होती कि वेल्थ ही कमा लिया, पैसा ही कमा लिया, उसके साथ हमें क्या जरूरत होती है, हमें, हमें we have to also study other factors like health, education, all those things. Clear? तो चलिए स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में आपको बहुत ही सिंपल चीज़ें दे रखी हैं कि जैसे आपका economics है उसे क्वीन ऑफ सोशल स्टडीज़ बोला जाता है, सोशल साइंसेज बोला जाता है। ठीक है, जैसे कि आपको पता है mathematics father, mother of all the subjects है। ठीक है, वैसे ही economics क्या है, queen of all the social sciences इनको बोला जाता है। क्लियर हो गया? अब आपको ध्यान रखना है कि ये जो economics है ये टाइम के साथ काफ़ी इवॉल्व हुई है। ठीक है, it has change from, from a, a period of time basically. Okay, and basically what the economics is all about. Economics क्या है, एक स्टडी है इंडिविजुअल की और सोसाइटीज़ की, और जो भी इश्यूज वो फेस करते हैं। आज के जो भी रिसेंट इश्यूज है, भले वो अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर लें हम, भले वो पॉवर्टी की बात कर लें हम, भले वो कोई भी ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमारे, हमें ऐसा इंडिविजुअल और सोसाइटी हमें जो बॉदर करते हैं, उन सबको पढ़ते हैं। इसलिए economics आज का बहुत ही, बहुत ही हॉट सब्जेक्ट है, फेमस सब्जेक्ट है, because it studies the practical problems, not like history and other subjects, history and all, जिसमें हम कि बेसिकली सिर्फ एक स्टेटमेंट्स पढ़ते हैं, या हम क्या ये पढ़ते हैं कि एक तरह काइंड ऑफ बस एक नॉलेज पढ़ते हैं, बट इसमें क्या है, प्रैक्टिकल चीज़ें होती हैं जो रिसेंट हमें जो हॉट इश्यूज चल रहे हैं इकोनॉमी उसको स्टडी करता है। इसलिए आप कह सकते हो economy is a very very important subject these days. जैसे सारे सब्जेक्ट के अपने अपने एक वो होते हैं, जैसे बायोलॉजी किसके साथ कंसर्न है, बायोलॉजिकल इशूज़ के साथ है, इवोल्यूशन ऑफ लिविंग है और उनका क्या कॉन्स्टिट्यूशन है बेसिकली लिविंग ऑर्गेनिजम्स का। यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन वो पॉलिटिकल साइंस वाला नहीं है, यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन मतलब वो जो इवोल्यूशन ऑफ बायोलॉजी से रिलेटेड है बेसिकली, है ना। ऑर्गेनिजम्स हैं, फिजिक्स के आपको मैटर एनर्जी और वो सबसे डील करता है, पॉलिटिकल साइंस आपका पॉलिटिकल इश्यूज़ के साथ डील करता है, state of state government, local government, है ना, वो सारी चीज़ों से। और ऐसे ही आपको being it is a natural that student of economics must ask a big question या बेसिक क्वेश्चन कह सकते हो, why do we study economics. Economics पढ़ने की आवश्यकता ही क्यों है, हम क्यों पढ़ रहे हैं economics को, है ना, और इसका सब्जेक्ट मैटर क्या है, अगर पढ़ रहे हैं तो क्या क्या इसमें पढ़ना जरूरी है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहले आपको एक पता होना चाहिए कि economics है क्या, economics को क्या माना जाता है। सबसे पहले economics एक सोशल साइंस है, ध्यान रखना, इस subject under the social science. It is concerned with the economic question. यहाँ पे हम इकोनॉमिक के क्वेश्चंस को पढ़ते हैं, इकोनॉमिक चीज़ों को पढ़ते हैं कि मतलब जो भी एक इंडिविजुअल है उसकी जो आर्थिक आर्थिक जो कह सकते हो आप आर्थिक मस, मसलों के बारे में हम जो है स्टडी करते हैं। It seeks to explain systematic a large variety of questions pertaining to the economic behaviour of the individual. तो एक इंडिविजुअल का इकोनॉमिक बिहेवियर कैसा होता है, कैसा उसका कंजप्शन पैटर्न है, कैसा उसका इन्वेस्टमेंट पैटर्न है, क्या उसका सेविंग पैटर्न है। ऐसे एक इंडिविजुअल प्रोड्यूसर है तो उसका क्या प्रोडक्शन वो एक, एक पैटर्न है। तो basically economic variable, economic variables या इकोनॉमिक बिहेवियर क्या है इंडिविजुअल का, एक इंडिविजुअल का, सोसाइटी का, एज वेल एज पूरी कंट्री या इकोनॉमी का भी हम पढ़ते हैं। तो ये बेसिकली एक क्या है, economics is all about. Let us enumerate some example of the economic questions with which the we are concerned in the economics. तो हम यहाँ पे थोड़ा सा और स्टडी करेंगे। ऐसा इंडिविजुअल हम, ऐसा इंडिविजुअल हम कितनी इन, इन न्यूमरेबल मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम्स को हम यहाँ पे अपनी डेली लाइफ में फेस करते हैं। How do we consumer decide the amount of our income we spend on the purchase of various goods and services. How do the producer decide कि कैसे बेसिकली ये डिसाइड होता है कि, कि कितना एक कंज्यूमर अपना इनकम को स्पेंड करेगा, कितना ए, वो प्रोड्यूसर जो है डिसाइड करेगा कि कौन सी कमोडिटी को प्रोड्यूस करें, कौन से प्राइसेस पे बेसिकली उसको, उसको बेचे, ठीक है, कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो वेजेस के लेवल को डिटरमाइन करते हैं कि किस, किस, किस बंद, किसकी कितनी वेजेस होनी चाहिए, है ना। तो ये सारे गवर्नमेंट क्या करती है basically, government employees, why do the government employees demand higher D जो गवर्नमेंट सरकारी जो ऑफिसर्स होते हैं या आप कह सकते हो कर्मचारी होते हैं, वो हायर डी ए क्यों मांगते हैं जब प्राइसेस बढ़ते हैं, ठीक है, क्योंकि चीज़ें महँगी हो जाती है मार्केट में, तो वो अपना सैलरी डी, डी ए क्या आपका बेसिकली सैलरी का पार्ट होता है, है ना। तो जो भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं या कोई भी ऑफिशियल बेसिकली वर्कर्स होते हैं, जब भी आपकी इन्फ्लेशन बढ़ती है तो सरकार डीए को इंक्रीज कर देती है। क्यों? क्योंकि उनको क्या करना पड़ता है, बैलेंस करना पड़ता है। अगर सैलरी बढ़ेगी नहीं, आपकी प्राइसेस बढ़ते रहेंगे, आप इन्फ्लेशन बढ़ती रहेगी, तो आपकी सैलरी फिर बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे क्या है उसकी वैल्यू निल हो जाएगी, है ना, क्योंकि आप कुछ सेव ही नहीं कर पाओगे, आप कुछ वो ही नहीं कर पाओगे। तो जैसे जैसे प्राइसेस बढ़ते हैं आपकी डीएलएस अलाउंसेस सैलरी का बढ़ता रहता है। Then there are the bigger issues, कुछ बिगर इश्यूज भी हैं एंटायर इकोनॉमी के लिए, जैसे नेशनल इनकम। नेशनल इनकम मतलब पूरे देश की इनकम क्या लेवल होना चाहिए, या उसके लेवल को हम स्टडी करते हैं, जो ट्वेल्थ में आप ज़्यादा डीपली पढ़ेंगे। Why the India is facing unemployment, मैंने ऑलरेडी बताया था कि ये सारी प्रॉब्लम्स बेसिकली मैसिव पॉवर्टी क्यों है, रिसेशन क्यों हुआ 2008-2007 में आपको पता है मैसिव रिसेशन हुआ था जिसमें इंडिया काफ़ी हद तक बच गया था, ठीक है, due to the you can say help of doctor Manmohan Singh ji, he was a prime minister that time. So हमारा इंडिया काफ़ी फिर भी तब तक जो है उस रिसेशन में इट वॉज, uh, सेव्ड, बट फिर भी काफ़ी हिट किया था इंडिया को भी, ठीक है। अब चाइना ने इतना हाई ग्रोथ रेट अचीव क्यों कर ली, क्योंकि अगर चाइना की जीडीपी की बात करें वो तो इस समय 16 ट्रिलियन के आसपास है, ठीक है, और इंडिया की जो है सिर्फ 3 ट्रिलियन है, तो वो कैसे 16 ट्रि-, हम 3 ट्रिलियन में कैसे रह गए, वो 16 में कैसे पहुंच गए, ये सारी स्टडी करेंगे हम। गवर्नमेंट के टैक्सेशन क्या है, गवर्नमेंट के basically what are the, uh, what are the taxation of the government, वो हम यहाँ पे स्टडी करेंगे, ठीक है। Why the Indian government followed the policy of privatisation, globalisation, ये सब आने वाले चैप्टर्स में हम यहाँ पे चीज़ें यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं, तो डोंट गेट, uh, मच कंफ्यूज्ड, ये सब च-, चीज़ें हम आगे स्टडी करेंगे। आपका इलेवंथ ट्वेल्थ बेसिकली यही रहेगा economics में, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग है, अगेन मैं बता रहा हूँ कि, अ, ये सारी चीज़ें इकोनॉमी को कैसे डील करते हैं, सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। प्राइवेटाइजेशन क्या है, ग्लोबलाइजेशन क्या है, why do develop countries face economic problem, उनकी दिक्कत क्या है, बैलेंस ऑफ पेमेंट आपका ट्वेल-, क्लास ट्वेल्थ में है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पे टॉपिक्स दिए हुए हैं, तो इसको याद रटने वाली बात नहीं है, बस इसको समझना है आपको कि ये, ये चीज़ें हम जो है economics में हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। So there are some questions why we study economics. अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस होते हैं कि इकोनॉमिक पढ़ते क्यों हैं। Economist are deeply concern with such questions. तो इकोनॉमिस्ट जो होते हैं वो बहुत डीपली इस चीज़ को पढ़ते हैं। Such as listing of the question may give you some idea about subject matter of the economics. It may also make you realise that the subject of the economics has acquired such a place in pre eminence these days. और आपको पता है economics जो है आजकल बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट इशूज है, बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। Study of economics is important because it deals with the economic questions that concern each one of us in daily individuals. तो वो हर एक को क्या करता है, क्या करता है बेसिकली डील करता है हर एक की प्रॉब्लम को, क्योंकि हर एक की प्रॉब्लम इकोनॉमिक प्रॉब्लम तो है ही है, है ना। किसी के पास जॉब नहीं है, किसी के पास कोई दिक्कत है, किसी के पास इकोनॉमिक कोई प्रॉब्लम है, तो everyone is facing somewhat economic problem in the in their own lives. We, we study economics because it sheds a light on the various economic issues and enable to understand the current economic problems and the consequences and the various economic policy pursued by the government. तो यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं कि हम क्यों इकोनॉमिक पढ़े हैं, ठीक है। हम इसलिए पढ़ते हैं ताकि हम क्या करें, हम चीज़ों को समझें, हम गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को समझें, हम करंट इकोनॉमिक कंडीशंस को, प्रॉब्लम्स को समझें, उसको सॉल्व करें, ठीक है। So economics develop The principles, theories and models that identify the most important determinants और the causes of various economic events. The goal is to evolve policies that might solve the various. तो इसका गोल क्या है बेसिकली, इन सारी प्रॉब्लम्स को पढ़ना क्यों जाता है, या उसके डिटर्मिनेंट्स को क्यों पढ़ा जाता है, या मॉडल्स को क्यों पढ़ा जाता है, या थ्योरीज को क्यों पढ़ा जाता है economics में, ताकि हम बेसिक प्रॉब्लम्स अपनी, जैसे अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, इन्फ्लेशन हो गया, अंडर डेवलपमेंट हो गया, हमारे कंट्री के जो वेस्ट रिसोर्सेज वेस्ट हो रहे हैं वो सब हो गए इन द इकोनॉमी। तो ये सारी प्रॉब्लम्स को बेसिकली हमें क्या करना पड़ता है, सॉल्व करना पड़ता है। उसके लिए हमें कुछ थ्योरीज पढ़नी पड़ती हैं, कुछ मॉडल्स पढ़ने पड़ते हैं, जो आप बेसिकली, ए, क्लास ट्वेल्थ में ज़्यादा उसे डिस्कस करेंगे डीपली। ठीक है, आई होप यहाँ तक आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा होगा। अब यहाँ पे बात करते हैं इवैल्यूएशन ऑफ इकोनॉमिक थॉट, ये आया कहाँ से। ठीक है, ये, ये, ये चीज़, ये इसका जो उत्पत्ति है या birth, how this basic, basically, this thing developed. It is important to understand the economics has developed as a discipline. ध्यान रखना डिसिप्लिन है। Economic questions are old as mankind, कि जितना जो आपका, ए, जितनी पुरानी आप कह सकते हो मानव सभ्यता है, तब से ही इकोनॉमी चली आ रही है। ठीक है, it has a prehistoric man much have faced, that prehistoric man too much have faced, also much must have faced some of the this economic issues. Obviously बात है, स्टार्टिंग से ही उसे कोई ना कोई यहाँ पे इकोनॉमी रिलेटेड प्रॉब्लम रही होगी। हो सकता है तब वो हंटर एंड गैदरर हो, तो अपने वो हंटर एंड गैदरर की सोच के हिसाब से उसकी इकोनॉमी चल रही हो, राइट। और फिर, फिर जैसे जैसे चीज़ें डेवलप हुई हैं तो उस हिसाब से इकोनॉमी भी डेवलप हो गई। इन द पास्ट economics और पॉलिटिकल इकोनॉमी, तो कई बार इकोनॉमी को पॉलिटिकल इकोनॉमी भी यहाँ पे बोला जाता है। ठीक है, it was called before eighteen nineteen, eighteen, eighteen ninety formed a part of the discipline like logic, psychology. अब 1819 में आते आते यहाँ पे economics जो है अलग एक डिसिप्लिन बन गया। Aristotle the famous Greek philosopher, आपको पता है एरिस्टोटल के बारे में बहुत पढ़ा होगा आपने, who regarded some writers as a first economist. तो इसको one of the first economist माना जा सकता है बिकॉज इनके कुछ वर्क्स हैं आप रिलेटेड टू इकोनॉमी या कुछ इकोनॉमिक कंडीशंस को उन्होंने पढ़ा होगा। But while doing so he did refer the definition and scope of economics. He defined economics as a science of management of family. तो उसके हिसाब से बहुत, बहुत ही आप कह सकते हो एक नैरो स्कोप, नैरो वे में उसने इकोनॉमी को डेवलप किया कि वो कहता है बस एक मैनेजमेंट है किसका, फैमिली का और स्टेट का। ठीक है, इकोनॉमी का बेसिकली आप कह सकते हो इकोनॉमिक मैनेजमेंट है किसी भी एक फैमिली का, स्टेट का। During the ancient and the medieval times economics developed as science of statecraft. Statecraft कहने का मतलब है कैसे बेसिकली अपने, अपने जो अपने स्टेट की अर्थव्यवस्था को चलाया जाए। द मर्चेंटलिस्ट, मर्चेंटलिस्ट सबको पता होना चाहिए, ये बेसिकली सिक्सटीन्थ और एटीन सेंचुरी तक चले थे। इनका क्या सोच थी मर्चेंटलिस्ट का, एक बेसिकली एक सोच, एक थॉट है, कहने का मतलब है एक, एक ओपिनियन है, मतलब एक ये एक, एक ग्रुप ऑफ पीपल हैं जो ये मानते थे कि economics क्या है, बस एक वेल्थ की सृजना है, बस पैसा कमाओ, वो जितना ज़्यादा किसी देश के पास पैसा होगा वो उतना अमीर होगा। ठीक है, ये मानना था मर्चेंटलिस्ट का, जो कि आप कह सकते हो एक थॉट है, इकोनॉमिक थॉट है, which prevailed in sixteen to eighteen century. और ये स्टार्टिंग आप कह सकते हो इकोनॉमी यहीं से बेसिकली मॉडर्न जो economics है मर्चेंटलिस्ट से स्टार्ट होती है, मतलब मर्चेंटलिस्ट थॉट से स्टार्ट होती है। ठीक है, जब मैं बात करूँगा यहाँ बोलूँगा कि इनसे स्टार्ट होती है, यहाँ पे थॉट को समझना आप, ठीक है। This is economic thought. Mercantilist क्या है, इकोनॉमिक थॉट है एक। This type of economic thinking और you can say economic thinking result in making economics as a science of wealth earning activities. मैंने बता दिया कि इनका मेन फोकस क्या था मर्चेंटलिस्ट का, कि भैया सिर्फ और सिर्फ वेल्थ अर्निंग करो, वेल्थ अर्निंग एक्टिविटीज़ करो, वही काम करो, कोई मतलब नहीं हमें वेलफेयर, वेलफेयर से कोई मतलब नहीं है, पैसा कमाओ और ठीक है इंजॉय करो, ऐश करो। ये बेसिकली उनका कंसेप्ट था। Economics बिकेम साइंस, फिर धीरे धीरे economics को साइंस ऑफ वेल्थ बन गई, and much more clearly hand in the classical. उसके बाद मर्चेंटलिस्ट के बाद आया आपके क्लासिकल इकोनॉमिस्ट, ठीक है। क्लासिकल इकोनॉमिस्ट की थोड़ी सी सोच बड़ी थी इनसे, clear. In fact it is emerge as a separate discipline for the first time in the classical economist. और क्लासिकल इकोनॉमिस्ट ने इसे आप बोल सकते हो कि फर्स्ट टाइम प्रॉपर economics को ऐसा डिसिप्लिन बनाया उन्होंने, प्रॉपर एक सब्जेक्ट बनाया, ठीक है। क्लासिकल इकोनॉमिस्ट, देखिए यहाँ क्लासिकल, यहाँ वो मत समझना कि क्लासिकल सिंगर्स हैं, इन्हें डिफाइन किया जाता है। जो मर्चेंटलिस्ट के बाद जो इकोनॉमिस्ट आए हैं ना, उनको हम क्लासिकल इकोनॉमिस्ट को क्ला-, क्लासिकल इकोनॉमिस्ट मानते हैं, ठीक है, ये बात समझ लीजिएगा। Ever since then economist have started defining the subject matter of more clearly in different ways. तो आप कह सकते हो मर्चेंटलिस्ट तो बस यही मानते थे कि पैसा पैसा, ठीक है। फिर आए आपके ये जो आपके क्लासिकल इकोनॉमिस्ट है, इन्होंने भी वेल्थ पे फोकस जरूर किया, लेकिन इन्होंने कुछ दूसरे इश्यूज भी लिए और इन्होंने economics को प्रॉपर एक डिसिप्लिन माना, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे ये समझना पड़ेगा कि क्लासिकल इकोनॉमिस्ट ने बेसिकली क्या है, इकोनॉमिक को प्रॉपर एक डिसिप्लिन में लेके आए वो। अब यहाँ पे major economics of the definitions of the economics, हम यहाँ पे कुछ डेफिनेशंस ऑफ economics पढ़ेंगे जो ओवर द टाइम डेवलप हुई है सेंचुरीज में, ठीक है। ये नहीं कि आज एक हो गई अगले दिन हो गई, इट हैज सेंचुरीज। तो ये जो चैप्टर पढ़ रहे हो ये सेंचुरीज का आप डाटा पढ़ रहे हो, ठीक है। ओके, सो फटाफट एक बार रीडिंग लगा लेते हैं, क्योंकि कई बच्चे मुझे बोलते हैं सर रीडिंग पढ़ा, रीडिंग करके। When we have some idea of the nature and scope of economics, the subject matter of economics by enumerating various definition of economics. तो यहाँ पे हम अलग-अलग डेफिनेशन यहाँ पे पढ़ने वाले हैं जो कि दो सेंचुरीज में बेसिकली डेवलप हुई हैं, ठीक है। Economy, economics has been defined differently by different economics. तो अलग-अलग एक अलग-अलग जो डेफिनेशन ऑफ economics है, अलग-अलग इकोनॉमिस्ट ने अलग-अलग डेफिनेशन दी है। It's not surprising because economics cover wide range of economic activities faced by the, uh, human beings as a society. एक कीन्स भी एक हमारे क्या होते थे, इकोनॉमिस्ट होते थे, जो अगले, अगले साल जो चैप्टर है theory of income and employment chapter number 12, पूरी इनकी मॉडल है, पूरी थ्योरी है, वो पढ़ेंगे। तो वो क्या कहते हैं, वो उन्होंने बिल्कुल रिमार्क, बिल्कुल अच्छा सा एक डेफिनेशन दी है। वो political economy said to have the strangled itself with the definition. तो वो कहते हैं कि जो इकोनॉमी है इसकी बहुत, वो अपने आप, उसने अपने आप को एक डेफिनेशन से जकड़ लिया है, क्योंकि हर एक इकोनॉमिस्ट नया पैदा होता है वो नई इकोनॉमी दे देता है, ठीक है। तो for the sake of clear cut understanding and the logical exposition we can group various. तो हम यहाँ पे अपने को क्लियर समझने के लिए हम क्या कर सकते हैं, मेजर चार डेफिनेशन में इसको डिवाइड कर सकते हैं। पहली है वेल्थ डेफिनेशन, दूसरी है वेलफेयर डेफिनेशन, तीसरी है स्कैरसिटी डेफिनेशन और चौथी है ग्रोथ ओरिएंटेड डेफिनेशन। ठीक है, अब देखो जैसे जैसे टाइम बीता, पहले वेल्थ पे हम ध्यान दिया, फिर अब थोड़ा थोड़ा वेलफेयर पे आए, फिर धीरे धीरे हमने समझा कि वेलफेयर स्कैरसिटी रिसोर्सेज भी तो स्कैर्स हैं, उनको पढ़ना भी जरूरत है। और फाइनली हमने पढ़ा कि ग्रोथ भी, ग्रोथ फाइनली इकोनॉमिक क्या, क्या मकसद होना चाहिए, इकोनॉमी का मकसद होना चाहिए यहाँ पे ग्रोथ, क्योंकि ग्रोथ में आपके तीनों चीज़ें बेसिकली इंक्लूड हो जाएंगी। तो जैसे जैसे आगे आगे चीज़ें बढ़ रही हैं, आप देख रहे हो कि पिछली चीज़ें अपने आप इंक्लूड होती जा रही है, प्लस नई चीज़ें आपकी ऐड हो रही हैं। ठीक है, तो ग्रोथ ओरिएंटेड की बात करेंगे जो उसमें ऑलरेडी तीन इंक्लूड हैं। ठीक है, वेल्थ में देखो, वेल्थ में सिर्फ वेल्थ था, वेलफेयर में वेल्थ दूसरी चीज़ें भी आई, स्कैरसिटी में हमने रिसोर्सेज को भी यहाँ पे ध्यान दिया, एनवायरनमेंट को भी बेसिकली फोकस किया यहाँ पे स्कैरसिटी में, और फोर्थ में हमने सबको फोकस किया। तो सबसे पहले वेल्थ डेफिनेशन जो है एडम स्मिथ साहब ने दी थी, बहुत ही फेमस इकोनॉमिस्ट हैं। ठीक है, ये क्लासिकल इकोनॉमिस्ट, क्लासिकल इकोनॉमिस्ट मैं फिर से बता रहा हूँ क्या है यहाँ पे, कोई क्लासिकल डांसर्स नहीं है। ठीक है, ये they are just a thought है, जैसे मर्चेंटलिस्ट एक इकोनॉमिक थॉट था, ये बेसिकली ये ग्रुप ऑफ इकोनॉमिस्ट है जो मर्चेंटलिस्ट के बाद आए थे और इन लोगों की थिंकिंग एक जैसी थी, तो इनको एक इकोनॉमिक थॉट माना गया। इसके बाद केन्सियन इकोनॉमिक्स भी आए थे, वो उसके बाद दूसरे भी आए थे, नियो, नियो क्लासिकल आए, फिर न्यू आपके केन्सियन आए। ठीक है, वो सब आपको यूनिवर्सिटी में पढ़ेंगे, फिलहाल आप क्लासिकल इकोनॉमिस्ट के बारे में पढ़िए जो कि मर्चेंटलिस्ट के बाद आए। अब उसमें कौन थे, एडम स्मिथ थे, जे एस मिल थे, रिकार्डो थे, senior and other defined as economics as, as science of wealth. तो इन्होंने क्या किया, ये जो एडम, एडम स्मिथ थे, या आप कह सकते हो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट थे, जो फेम-, ये फेमस क्लासिकल इकोनॉमिस्ट हैं, ये मानते थे कि जो ये जो ये economics का एक साइंस ऑफ वेल्थ है, मतलब ये एक प्रॉपर डिसिप्लिन तो है, लेकिन ये प्रॉपर क्या है, साइंस ऑफ वेल्थ है। हमें बेसिकली मेन मकसद हमारा वेल्थ ही है इसमें। So Adam Smith who is regarded as a father of economics defined as economics. Now आपको पता है एडम स्मिथ को फादर ऑफ economics माना जाता है बिकॉज कहीं ना कहीं इन्होंने ही बेसिकली इसको मेन अच्छे से डिसिप्लिन जो है स्टार्ट किया economics का। अब ये क्या डिफाइन करते हैं, ये economics को साइंस मानते हैं। ठीक है, which inquires into the nature and causes of wealth of the nation. तो कहने कहता है कि वो क्या करता है कि कोई जो भी नेचर है, एक economics एक साइंस है जो क्या करता है, वो इंक्वायर करता है नेचर में और कॉसेस में, मतलब क्या एक वेल्थ का क्या नेचर है और कॉसेस है किसी भी देश के लिए। ठीक है, ये बेसिकली स्टडी करता है। अब इसने he has written one very famous book an inquiry into the nature and causes of wealth of the nation, very very important, जिसमें इसने बोला कि production, growth and distribution of wealth are subject matter of the economics. तो बेसिकली क्या कहते हैं क्लासिकल इकोनॉमिस्ट ने एडम स्मिथ आप कह सकते हो मेजरली, उन्होंने ये माना कि जो वेल्थ economics होती है वो वेल्थ की science study, science of study basically, and it is focusing on production, growth and distribution of wealth. मतलब कैसे प्रोड्यूस किया जाए वेल्थ को, उसकी कैसे ग्रो किया जाए और उसको कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। ध्यान रखना यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वेल्थ का है, यहाँ पे ग्रोथ और डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे कुछ और नहीं है, ओनली एंड ओनली इज वेल्थ। ठीक है, only and only is wealth. तो ये हमारे एडम स्मिथ हैं, कुछ ऐसे दिखते हैं, आप देख सकते हो। ठीक है, इनके बारे में और रीड कर सकते हो if you want to read.
अब besides Adam Smith, Adam Smith के बाद और भी क्लासिकल इकोनॉमिस्ट थे, मैंने जैसे बोला था जे बी से भी थे, ठीक है, उन्होंने एक फ्रेंच इकोनॉमिस्ट थे, उन्होंने बोला ऐसा science which treats the wealth. फिर एक ना, नासो विलियम करके सीनियर थे, उन्होंने इन बोला कि political it is subject matter treated by the political economist not is not happiness but wealth. मतलब यहाँ पे कोई हैप्पीनेस हैप्पीनेस से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ वेल्थ से मतलब है, पैसा कमाओ, ठीक है। मर्चेंटलिस्ट थे, थोड़ा सा ये इन्फ्लुएंस्ड जरूर थे, लेकिन मर्चेंटलिस्ट थोड़ी बिल्कुल अलग है, ठीक है। मर्चेंटलिस्ट की कोई बेसिकली कोई डिसिप्लिन नहीं था, मतलब डिसिप्लिन था मतलब कोई इकोनॉमिक थॉट नहीं थी, ठीक है। उनका सिर्फ क्या था, आप कह सकते हो कैपिटल एक्लुमेशन था। तो जब मर्चेंटलिस्ट की जो, जब ये पूरा मर्चेंटलिस्ट जब अपने आप कह रहे हो चर, चरम सीमा में था, तो यूरोप में सबसे ज़्यादा था मर्चेंटलिस्ट, ठीक है। तो यूरोप में यूरोप में इनका मकसद क्या था, मर्चेंटलिस्ट का मतलब था कि अपनी कंट्री में पैसा लाना है। अब पैसा कैसे लाना है, अब इन, इनके जो तरीके थे बहुत ख़राब थे। मतलब आपको पता है कि जो जितने भी ब्रिटिशर्स थे, जितने भी आपके पोर्चुगीज थे, जितने फ्रेंच पीपल थे, इन्होंने कॉलोनीज बनाना शुरू कर दिया। किसके तहत? मर्चेंटलिस्ट के तहत। मर्चेंटलिस्ट का क्या मतलब था, अपनी कंट्री में पैसा ही पैसा, पैसा लाओ, ठीक है, जैसे मर्जी लाओ। बट जो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट थे उन्होंने थोड़ा सा इसे रिफाइन किया, क्लियर, इसे थोड़ा सा और इसे रिफाइन किया, इसको बताया कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा करना है इसमें। अब आपको पता है कि 1600 में ही, सिक्सटीन सेंचुरी के आसपास ही ब्रिटिशर्स भी इंडिया में आए, तो उनकी सोच उस समय मर्चेंटलिस्ट इकोनॉमिस्ट की थी कि अपने कंट्रीज़ को रिच करना है, भले कैसे भी करना है, दूसरे देश को बर्बाद कर दो, दूसरे देश में जाके आ, सब कुछ वहाँ से ले आओ, ठीक है। जैसे ही आपको पता है कि इस एशियन कंट्रीज़ और अफ्रीकन कंट्रीज़ को बहुत ही ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया है किन्होंने, इन्होंने यूरोपियंस में। Why? Because they having the mercantilist thoughts, okay. अब चीज़ें आपको थोड़ी थोड़ी समझ में आ रही होगी, I am relating to with the history. Now main feature of the wealth definition, इसका सबसे पहले स्टडी ऑफ वेल्थ है, आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया। ये वेल्थ को अच्छे से स्टडी करते हैं कि क्या मेन economics का क्या ऑब्जेक्टिव है, वेल्थ को स्टडी करना या वेल्थ को कैसे जनरेट करें उसको स्टडी करना, बेसिकली उसका प्रोडक्शन कैसे करना, उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैसे करना, उसको ग्रो कैसे करना। फिर कॉजेस ऑफ वेल्थ, किस किस की वजह से बेसिकली एग्जाम एग्जामिन करना कि आपके कौन सी चीज़ें हैं जो कि आपके वेल्थ को इंक्रीज करते हैं, ठीक है। जैसे wealth is increases by production and accumulation, तो ये आपके कॉजेस ऑफ वेल्थ है, यहाँ से आपकी वेल्थ जनरेट हो रही है, ठीक है। नेक्स्ट है इकोनॉमिक मैन। इकोनॉमिक मैन का मतलब होता है कि यहाँ पे हर एक इंसान को अपना सेल्फ इंटरेस्ट पता है और वो अपने सेल्फ इंटरेस्ट को अचीव करने के लिए बेसिकली वो उसका सेल्फ इंटरेस्ट क्या है, मटीरियल, मटीरियल गेन्स, कि उसे अपने वेल्थ जनरेट करनी है, तो सबको अपना सेल्फ इंटरेस्ट पता है और हर कोई इंसान अपने, अपने मटीरियल गेन्स को बढ़ाने के लिए काम करता है, ठीक है। ऑब्वियसली बात है, ये तीन इसके इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हो गए या तीन आपके कह सकते हो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए। अब ऑब्वियसली बात है क्रिटिसिज्म तो होगा इसका डेफिनेटली, है ना, क्योंकि आप तो सिर्फ और सिर्फ किस पे फोकस कर रहे हो, सिर्फ मटीरियल्स पे फोकस कर रहे हो, है ना। ये तो बिल्कुल वही बात हो गई, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ मटीरियल ही क्या इंपॉर्टेंट होते हैं, यहाँ पे इमोशंस, हमारी फ्रीडम, हमारी हेल्थ, हमारी एजुकेशन, वो सब तो खत्म हो गई, है ना।
तो यही बोला इन्होंने, जो classical economist came in for the bitter criticism, तो लोगों ने उसे क्रिटिसिज्म क्रिटिसाइज किया, खासकर जैसे आप बोल सकते हो थॉमस कार्लाइल ने एंड जॉन रस्किन ने, they dubbed economics so defined as a pig science, as a dismissal science, bread and butter science, gospel of mammon. तो उन्होंने ये सब चीज़ें को डिफाइन किया। They allege that they are defining economics as a science of wealth. Classical economist have ignored the higher values like happiness, love, affection. ये सारी चीज़ें इन्होंने इग्नोर कर दी क्लासिकल इकोनॉमिस्ट ने, क्योंकि ये इनका मतलब क्या है, बेसिकली वेल्थ को पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद ये नैरो व्यू ऑफ वेल्थ, मतलब वेल्थ का वेल्थ, ये वेल्थ तो पढ़ रहे हैं लेकिन नैरो व्यू में पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये सिर्फ किसको इंक्लूड कर रहे हैं, मटीरियल थिंग्स को। नॉन मटीरियल थिंग्स भी तो वेल्थ में ही आती है ना। अगर आपकी हेल्थ अच्छी होगी तो ऑब्वियसली बात है तभी तो आप पैसा कमा पाओगे। अगर आपको एजुकेशन है, आपको स्किल्स है, तभी तो आप और अच्छा अर्न कर पाओगे। तो कहीं ना कहीं नॉन मटीरियल थिंग्स भी आपको इंपॉर्टेंट होते हैं, है ना। ऐसे नहीं कि सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ आपके पास मटीरियल है, मटीरियल इस थिंग्स ही इंपॉर्टेंट होती है लाइफ में, ठीक है। तो कहीं ना कहीं वेल्थ का, वेल्थ का भी इन्होंने नैरो तरीके से पढ़ा इसको, ठीक है। नेक्स्ट है सेकेंडरी प्लेस टू मैन, जो इंसान है उसको सेकेंडरी प्लेस पर रखा कि पहला क्या इकोनॉमी का मकसद है, वेल्थ नहीं, वेल्थ नहीं है, पहला मकसद है मैन, मतलब इंसान, हम लोगों को हम लोगों को अपलिफ्ट करना, ठीक है, उसके लिए वेल्थ चाहिए। हाँ, तो वेल्थ सेकेंडरी होना चाहिए था, लेकिन इन्होंने क्या किया, वेल्थ को ही फर्स्ट मान लिया, उसको मैन को सेकंड पे रख दिया। Another shortcoming of this wealth definition economics that it's given the undue emphasis, मतलब बहुत ज़्यादा आपने एम्फेसिस कर दिया वेल्थ को और मैन को दूसरे रोल पे छोड़ दिया, ठीक है, विच इज़ नॉट गुड। जब क्योंकि ultimate objective of economics to promote human and social welfare and wealth is only means to achieve this and this problem was taken care of by Alfred Marshall. तो उस बाद अल्फ्रेड मार्शल आते हैं, उन्होंने इस प्रॉब्लम को फिर समझा था, ठीक है। उन्होंने वेलफेयर को भी आपको अपने उसको अपनी डेफिनेशन में लेके आए, जो कि हम वेलफेयर डेफिनेशन पढ़ने वाले हैं। तो आप कह सकते हो अल्फ्रेड मार्शल थोड़े से क्लासिकल इकोनॉमिस्ट नहीं थे, क्लासिकल इकोनॉमिस्ट के क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज किया और उन्होंने ये बोला कि welfare is also important with the wealth. और इन्होंने ऑब्वियसली बात है स्कैरसिटी को इग्नोर कर दिया कि उन्होंने ये बोला कि वेल्थ जनरेट करो। अरे भैया वेल्थ जनरेट तभी तो करोगे जब रिसोर्सेज बचेंगे, आप सारे रिसोर्सेज खत्म कर दोगे तो सब बर्बाद हो जाएगा, है ना। तो यहाँ कहीं ना कहीं हम यहाँ पे एनवायरनमेंट के फैक्टर इन्होंने स्टडी किया, इन्होंने इकोलॉजी को स्टडी किया कि हाँ यार एनवायरनमेंट इकोलॉजी सिस्टम भी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। सस्टेनेबल डेवलपमेंट आप कह सकते हो 1987 में जो ब्रंटलैंड कमीशन आई थी उसके अंडर सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है कि हमें रिसोर्सेज को फ्यूचर के लिए भी बचाना है और रिसोर्सेज वैसे ही लिमिटेड हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे एनवायरनमेंट इश्यूज भी यहाँ पे आए, तो ये चीज़ें भी इग्नोर की इसने जो वेल्थ डेफिनेशन है। तो नेक्स्ट आए फिर वेलफेयर, अब जो है वेलफेयर डेफिनेशन है, अल्फ्रेड मार्शल जी कहाँ चुप रहने वाले थे, वो भी आ गया वहाँ अपनी। उन्होंने क्या किया नाइनटीन सेंचुरी में आसपास अपनी बेसिकली अपनी वेल्थ अपनी जो है जो क्रिटिसाइज करके जो है वेल्थ एंड क्लासिकल इकोनॉमिस्ट को मार्शल ने अपनी वेलफेयर डेफिनेशन दी। अब Marshall was the first economist, जो फर्स्ट इकोनॉमिस्ट थे जिन्होंने क्या किया, पब्लिक माइंड को स्टडी किया कि economics एक पब्लिक माइंड, पब्लिक माइंड है, ठीक है, इन द पब्लिक माइंड मतलब लोगों के हिसाब से बेसिकली इकोनॉमी को समझने की कोशिश की। उन्होंने बोला कि वेलफेयर मेन मकसद होना चाहिए इकोनॉमी का, वेल्थ बाद में आएगा, सबसे पहले वेलफेयर करो लोगों का, है ना।
So he defined the political economy और the economics as study of mankind in the ordinary business of life and it examines the part of individual and social. Basically ये पूरी डेफिनेशन है, आप पढ़ सकते हैं। In action most closely connected with the attainment of use of materials of, देखो कितनी बड़ी डेफिनेशन दी है और एज इट इज़ आपको इसकी डेफिनेशन याद रखनी है। तो यहाँ पे देखो उसने क्या क्या चीज़ें को समझने की कोशिश की। उसने बोला कि सबसे पहले जो इकोनॉमी क्या है वो स्टडी ऑफ मैनकाइंड है, हम लोगों की स्टडी है, क्योंकि हम वेल्थ तो बाद में आती है, पहले हम लोग हम अपने आप को स्टडी करेंगे, ठीक है, कि कैसा हमारी जो है एक ऑर्डिनरी बिजनेस, हमारे जो ऑर्डिनरी बिजनेस है उसमें हमारी मैनकाइंड कैसे बेसिकली, अ, रोल प्ले करती है। And examine the part of कि एक इंडिविजुअल का एक सोशल सोसाइटी, एक सोशल एक्शन या इंडिविजुअल का बेसिकली कैसे आपस में कनेक्टेड है, एक इंडिविजुअल और सोसाइटी आपस में कैसे कनेक्टेड है, मटीरियलिस्टिक मतलब मटीरियल, मटीरियल थिंग्स, अ, लेने के लिए प्लस नॉन मटीरियल थिंग्स भी लेने के लिए, ठीक है, दोनों चीज़ें बेसिकली इसने स्टडी की है, ठीक है। Thus, on the one side, a study of wealth and other and more important is the study of man. मतलब कहीं ना कहीं उस मैन का वेलफेयर के लिए, मतलब वेल्थ भी इसमें आ गई है प्लस वेलफेयर भी आ गया, तो आप सकते हैं डब्ल्यू स्क्वायर आप समझ सकते हैं वेल्थ एंड आप कह सकते हो वेलफेयर, और you can say welfare is a study of man basically. तो इसके कुछ फीचर्स हैं, वेरी सिंपल, आप खुद भी बना सकते हो। पहले स्टडी ऑफ मैनकाइंड, इसने मैनकाइंड को स्टडी किया, इसने बोला कि वेल्थ जो है वो हेल्प करती है मैनकाइंड को, लेकिन एक्चुअली में सब कुछ मैनकाइंड नहीं है वो, है ना। He agreed with the classical economist कि जो वेल्थ तो है, नो वेल्थ तो चाहिए चाहिए, वेल्थ के बिना तो कुछ हो नहीं सकता, वो तो हमारा मतलब एक, अ, सबसे मतलब कह सकते हो one of the important factor है, लेकिन वो वेल्थ हमारे बेसिकली कैसे किस पार्ट आनी चाहिए, हमारे कंफर्ट के लिए होने, एग्जिस्टेंस के लिए, मतलब हमारे बेटरमेंट के लिए होनी चाहिए। अब आपके पास वेल्थ है, आपने पूरे न्यूक्लियर बॉम्ब बना दिया, तो इसमें क्या होगा, इसमें आपका वेलफेयर थोड़ी हुआ है, है ना। तो आपने पूरी जो वेल्थ है उसमें वो लगा दी है ना, वो कहीं, भले ही कंट्री के कांट एसेट्स में आ जाएगा आपके कि न्यूक्लियर बॉम्ब से, लेकिन वो वेलफेयर थोड़ी हुआ। Thus according to the Marshall it is a study of man that occupies a central place. तो मतलब मैन को उसने सेंटर में रखा कि इंसान को हमें पढ़ना है, उसके वेलफेयर को यहाँ पे सोचना है। Next that is a study of the ordinary business of life. मतलब उसने कहा, उसने बोला कि जो ऑर्डिनरी बिजनेस जो है उसको स्टडी करना है। Economics a study of ordinary business of life and individual has a several aspect of life namely economic, social, religious. तो बेसिकली कई उसके एस्पेक्ट्स होते हैं एक पर्सन के, उसका एक रिलीजियस पर्पस भी होता है, एक सोशल पर्पस भी होता है, एक इकोनॉमिक होता है, तो वो सारे एस्पेक्ट्स भी आपके लाइफ में इंपॉर्टेंट है, वो सारे भी रोल प्ले करते हैं, ठीक है। So economy, economic is Economics is concerned only with the economic aspect of the human welfare, but economics according to the Marshall is not concerned with, is not concerned with the social, religious and po-, political aspects of the human life, man's life. The ordinary business of life is concerned with the econ-, income earning and income spending. तो यहाँ पे वो, ए, जो है मार्शल बोला है, मार्शल ने ये बोला है कि बाकी जो एस्पेक्ट्स हैं जैसे सोशल वगैरह हो गया, वो सब के साथ तो आपको इंक्लूड, वो सब तो है ही, बट मेन जो है आपका बेसिकली आपको ये ध्यान रखना है कि जो ऑर्डिनरी बिजनेस ऑफ लाइफ है यहाँ पे इनकम से रिलेटेड है आपके, ठीक है, कैसे वो इनकम अर्न करता है, कैसे वो इनकम स्पेंड करता है। So economic studies how people earn material Material means to for their livelihood and how they spend this satisfaction for the wellbeing, कि कैसे बेसिकली वो इन चीज़ों को कमाता है और कैसे उसको यूज़ करता है, ये सारी चीज़ें बेसिकली उसने बेसिकली स्टडी करने की कोशिश की इन द economics. ध्यान रखना इन द economics, ठीक है। Next that is a study of the material welfare, कि जो मटीरियल भी यूज़ कर रहा है उसे वेलफेयर होना चाहिए। जैसे मैंने आपको बोला अभी एक दो चीज़ें हो सकती हैं कि आपने कोई जैसे मान लो न्यूक्लियर बॉम्ब बना दिया, वो है तो मटीरियलिस्ट थिंग, लेकिन वो क्या ह्यूमन वेलफेयर के लिए नहीं है। तो जो चीज़ें बनाई जा रही हैं वो ह्यूमन के वेलफेयर के लिए होनी चाहिए। मतलब सिंपली आपने प्रोडक्शन कर दिया तो वेपन्स वगैरह का इस सब ये ह्यूमन वेलफेयर नहीं है, बॉम्ब्स बना रहे हैं ह्यूमन वेलफेयर नहीं है, ठीक है। हाँ थोड़ा बहुत बनाना पड़ेगा for the security no doubt, लेकिन उसको इस, इस रेंज में नहीं बनाना है, मतलब, मतलब मटीरियल भी इस हिसाब से होना चाहिए जो कि वेलफेयर करे लोगों का। Marshall emphasis material welfare as a primary concern of economics. According to him, economics is not concerned with the total human welfare but is also con- concerned with the, uh, material welfare only. Thus, part of the human welfare which is related to the wealth. Economics studies those activities which is most closely connected with the attainment and the use of material requesting for well-being. तो उसने बोला कि जो मटीरियल थिंग्स हैं वो हमारे वेलबींग के लिए होना चाहिए, कहने का मतलब है, ठीक है। फिर उसके बाद है emphasis on the requestics of the wellbeing, की जो भी हमारी चीज़ें हैं वो वेलबींग के लिए होनी चाहिए। मैंने ऑलरेडी बता दिया, जैसे मटीरियल, जैसे मटीरियल थिंग्स हैं आपकी, food, clothing, shelter are very very important, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है। आपके बाद आपको मैं टेन करोड़ रुपीज़ दे दूँ, लेट सपोज मैंने दस करोड़ दे दिया, आपको जंगल में छोड़ दिया, तो उसका कोई पैसे कोई वैल्यू थोड़ी है। तो आपके जब तक उस, वो मनी आपका वेलबींग के लिए यूज़ नहीं हो रही है, that is nothing but a simply wastage, ठीक है। नेक्स्ट है that is exclusion of non economic activities. Marshall has limited scope of economics to, uh, to these forces and activities which has amenable to measurement in the terms of money. This is why the political, social, cultural, religious activities of the human. तो इसमें एक चीज़ ध्यान रखने का, मैंने थोड़ा सा पीछे आई थिंक मैंने कुछ गलत बोल दिया था। इसमें मार्शल ने जो सोशल रिलीजियस को एक्सक्लूड किया था, उसने बस <clears throat> वेल्थ को पढ़ा था, विद द हेल्प वेल्थ को ह्यूमन वेलफेयर के लिए पढ़ा था। तो उसने बाकी जो एस्पेक्ट्स है जैसे रिलीजियस हो गया, रिलीजन हो गया, सोशल हो गया, उसने इकोनॉमी को बाहर रखा, ठीक है। लेकिन कहीं ना कहीं ये भी इंपॉर्टेंस प्ले करते हैं, इकोनॉमी में भी रोल प्ले करते हैं। तो उसने बेसिकली क्या कह सकते हो कि अपने जो वेल्थ डेफिनेशन को कहीं ना कहीं वेलफेयर के साथ जोड़ा, वेल्थ को वेलफेयर के साथ जोड़ा, ये बेसिकली। तो इसलिए हम कह सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा मार्शल का भी जो स्कोप है वो लिमिटेड है, क्योंकि उसने भी मनी के मेजर में ही यहाँ पे किया। So following Marshall many other economist like Pigou, एक पिगू भी एक इकोनॉमिस्ट थे, कीन्स थे, कीन्स के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट है कीन्स है जिनके ऊपर पूरा एक चैप्टर है, basically chapter number class number class twelfth में chapter number twelfth the theory of income and employment, तो वो पूरा कीन्स के बारे में पढ़ोगे नेक्स्ट ईयर, ठीक है। पिगू जो है आप यूनिवर्सिटी से पढ़ोगे, उन्होंने डिफाइन किया कि ये उनकी डेफिनेशन है, पढ़ सकते हो, वैसे इतनी इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है, बट एग्जाम्स में पूछे आ सकते हैं, बिकॉज आपको पता है कि जो class 11th का पेपर है स्कूल टीचर्स बनाते थे, वो पूछ सकते हैं कि what is a definition, welfare definition of Pigou, या कौन से, कौन से जैसे मान लो कि क्लासिकल इकोनॉमिस्ट कौन कौन से थे, यहाँ मतलब कौन कौन से इकोनॉमिस्ट हैं जिन्होंने बेसिकली किस पे फोकस किया है, वेल्थ डेफिनेशन पे फोकस किया है। तो आप बोलोगे सबसे पहले तो एडम स्मिथ ही हो गए, आपके रिकार्डो हो गए, आपके है ना जे एस मिल हो गए, आपके, आप, आपके ये सारे जो इकोनॉमिस्ट आपको ध्यान रखना है। ऐसी अगर आप बोलोगे कि वेलफेयर में कौन से, तो मार्शल साहब हो गए आपके मेन, ठीक है, आपके पिगू हो गए, कीन्स हो गए, ठीक है। तो ये सारे आपके बेसिकली कह सकते हो कि which have also advocating the welfare things. अब इसके कुछ क्रिटिसिज्म है। सबसे पहले कि ये एक सोशल साइंस ओनली, इसको सोशल साइंस माना गया क्योंकि ये सोसाइटी के लिए उसने बोला कि सोसाइटी का वेलफेयर करो बस, ठीक है, बाकी चीज़ों, बाकी चीज़ों को इसने इग्नोर कर दिया, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि जो इसके उसके प्रीवियस उसके जो एडवांटेजेस हैं वो इसके क्रिटि-, वो इसके डिसएडवांटेजेस बन जाएँगे इस वाली, इस वाले डेफिनेशन के, कि इसमें बस सोशल साइंस को फोकस किया गया कि Marshall has has been criticise for treating economics as a social science rather than the human science, ठीक है, कि सोसाइटी की इसने ह्यूमन को स्टडी नहीं किया बट बेसिकली ह्यूमन को सोसाइटी के बेस पे स्टडी किया, ठीक है। A social science studies the actions of the individuals living in the organised communities as a member of society, whereas human science studies a human being irrespective of whether he is living and a member of. तो बेसिकली इसने ह्यूमन बीइंग को अंडर अ सोसाइटी स्टडी किया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि human being is a himself individual, है ना, उसको पढ़ना चाहिए था क्योंकि उससे सोसाइटी बनती है ना कि सोसाइटी से बेसिकली ह्यूमन बनते हैं। So in the terms of welfare definition the activity of isolated individual, जैसे कोई आइसोलेटेड इंडिविजुअल ऐसे रॉबिन्सन क्रूसो के बारे में पढ़ा होगा, कोई हिमालयन सेंट है, तो वो तो पार्ट ऑफ economics हुए नहीं, है ना, क्योंकि वो तो भैया सोसाइटी का पार्ट नहीं है। तो कहने का मतलब है उसने सोसाइटी, मैनकाइंड को सोसाइटी के अंडर पढ़ा है, लेकिन मैन, लेकिन सोसाइटी को मैनकाइंड के अंडर पढ़ना चाहिए, राइट। मेरी बात समझ आ रही है, क्योंकि बेसिक यूनिट तो हमारा मैन, मैन है, ह्यूमन है, तो ह्यूमन से हमारा सोसाइटी बनती है ना कि सोसाइटी से ह्यूमन बनता है, ठीक है। तो ये कहने का मतलब है इसका। तो ये रिस्ट्रिक्ट हो जाता है इसका कहीं ना कहीं स्कोप, ठीक है, बिकॉज ये ऑर्गेनाइज्ड कम्युनिटीज़ में ही पढ़ा इसने, है ना। ऑर्गेनाइज्ड कम्युनिटीज़ जो ट्राइबल है, जो ट्राइबल है, जो कहीं जंगलों में रह रहे हैं या इस टाइप से कोई वहाँ पे जहाँ पे आइलैंड्स वगैरह, वहाँ तो ऐसे में जो आइसोलेटेड है उसको इसने स्टडी नहीं किया है बिकॉज वो मेंबर ऑफ कम्युनिटी नहीं है, वो इसका ऐसा मानना था। Next that is a impractical classification of activities. इसके कुछ क्ला-, जो क्लासिफिकेशन है वो इम्प्रैक्टिकल है। The second criticism against the welfare definition pointed by the Robbins, ठीक है, जो रॉबिन्स है, अगला डेफिनेशन ऑफ स्कैरसिटी का रॉबिन्स का ही है। तो उसने बोला कि ये क्या करता है, इलॉजिकल है, अनसाइंटिफिक है, इलॉजिकल है, इल्यूजनरीज है, moreover welfare is a composite and it's very difficult to separate. तो उसने बोला कि यार एक बात मेरी बात बत-, एक बात बताओ, ये बोल, वो बोल रहा है ऐसा कि मटीरियल वेलफेयर ही तो कहीं ना कहीं वेलफेयर लोगों का वेलफेयर होता है, है ना। तो अब ये ऑलमोस्ट कह रहा है ये वेल्थ डेफिनेशन ही है, क्योंकि लोग मटीरियल जब गेन करेंगे उनको वेलफेयर होगा उनका, तो वो, तो यहाँ पे टोटल वेलफेयर से मतलब सेपरेट करना बहुत मुश्किल है, ये अकॉर्डिंग टू रॉबिन्स बोल रहा है वो। फिर मटीरियलिस्टिक एस्पेक्ट इसमें भी आ जाता है ना, क्योंकि इसने बेसिकली, अ, वेल्थ, वेल्थ को ही, अ, ह्यूमन स्टडी, ह्यूमंस में स्टडी कर लिया, बस दैट्स इट, ठीक है। और बाकी जो है इसने एक्सक्लूड कर दिया, ठीक है, बाकी जब चीज़ों को इसने एक्सक्लूड किया है, जो नॉन मटेरियल थिंग्स हैं, जैसे आपकी, आपके टीचर्स हो गए, लॉयर्स हो गए, उसने वो सब they are outside the this things basically, ठीक है।
So it is incorrect that the economist is concern with the materialist thing only, ठीक है। तो ये यहाँ पे, यहाँ पे हम ये कहना गलत हो जाएगा कि मतलब कि जो इकोनॉमिस्ट है वो सिर्फ मटीरियल थिंग्स को ही फोकस कर रहा है। नेक्स्ट है that is a restricted scope of economics का स्कोप का economics का रिस्ट्रिक्टेड कर लिया, ठीक है। जैसे economic studies are several activities hardly promote economic welfare, like many goods like liquor, cigarette and guns do not promote economic welfare. देखो इसने क्या बोला कि बस ह्यूमन वेलफेयर की चीज़ें बनेगी, लेकिन आपको पता है कि अर्थव्यवस्था में अच्छा खासा लिकर का एक रोल है, है ना। आपको पता है कितना ज़्यादा गवर्नमेंट का रेवेन्यू लिकर से होता है। तो अगर भैया अगर लिकर उसके अकॉर्डिंग तो मार्शल के अकॉर्डिंग लिकर बंद कर देना चाहिए, सिगरेट बंद कर देना चाहिए, गन्स बंद कर, लेकिन इनका भी बहुत अच्छा एक मार्केट है, इनकी भी इकोनॉमी है, तो वो सब तो फिर आपका कह सकते हो रिस्ट्रिक्ट, रिस्ट्रिक्टेड स्कोप हो गया economics का, है ना। नेक्स्ट है that is a vague concept of material material welfare, मतलब कुछ क्लियर नहीं है, मतलब कहना क्या चाह रहा है वो भी समझ में नहीं आ रहा है according to this other economist, ठीक है। तो ये कुछ क्रिटिसिज्म आप उनकी पढ़ सकते हो, ठीक है। बेसिकली आपको क्या है, देखो इसको ये अच्छ-, अच्छे से पढ़ना है, इस अपने मन से इसको बना सकते हो कि ये क्या है, मेंटल मेकअप होता है, it depends on person to person, ये सब्जेक्टिव है, किसी के लिए तो वेलफेयर ही मटीरियल वेलफेयर है, किसी को चाहिए ही कार में उसका वेलफेयर हो रहा है, है ना, उसका एम ही कार या मटीरियल थिंग्स है, और किसी का एम ही उसको क्या है कि मटीरियल चाहिए ही नहीं। तो यहाँ पे एक डिस्टिंक्शन हो जा रहा है, यहाँ पे एक क्लैरिटी नहीं है, मतलब क्या है, कहने का क्या मतलब है, clear according to other economist. फिर तीसरी इकोनॉमिस्ट आए स्कैरसिटी, रॉबिन्स, लायनल रॉबिन्स हैं, जिन्होंने मार्शल को क्रिटिसाइज़ किया। उन्होंने बोला कि यार मतलब ठीक है वेलफेयर, वेल्थ वेलफेयर ठीक है, बट यहाँ पे एक चीज़ इंपॉर्टेंट स्टडी होती है कि हमारे जो रिसोर्सेस हैं वो स्कैर्स हैं, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इसने चीज़ बोली कि रिसोर्सेज स्कैर्स हैं और उसके कितने सारे यूसेस हैं और हमारी वांट्स अनलिमिटेड हैं। तो economics, यहाँ पर economics की स्टडी ये होनी चाहिए कि कैसे हम अपने लिमिटेड रिसोर्सेज को अल्टरनेट बेस्ट यूसेस में लगाएँ ताकि सब जो है इससे सेटिस्फाई हो पाएँ। तो बेसिकली इसका डेफिनेशन का क्या मत, इसका क्या एम्फेसिस किया इसने, सबसे पहले तो अनलिमिटेड वांट्स को बोला। इसने बोला कि जो ह्यूमन वांट्स हैं वो अनलिमिटेड है, ठीक है। आपकी आज एक वांट खत्म होती है, दूसरी वांट आपकी सेटिस्फाई होती है, दूसरी अनदर क्रॉप्स अप, ठीक है, फिर दूसरी आ जाएगी, तीसरी आ जाएगी, लेकिन सारी पॉसिबल तो है नहीं, है ना। It is not possible to satisfy all the wants, है ना। तो यहाँ पे हमें क्या करना पे-, करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें एक बैलेंस बनाना पड़ेगा ताकि हम मैक्सिमम लोगों की, मैक्सिमम लोगों को सेटिस्फाई कर सकें। हैप्पी, हैप्पी तो देखो कहने के मतलब कोई भी इकोनॉमी हैप्पी नहीं कर सकती है। जैसे महात्मा गांधी ने बोला था कि we have enough resources to satisfy everyone's want but not everyone's, everyone's need but not everyone greed, ठीक है। तो वही वाली, वही आप कह सकते हो कि हमें अपने रिसोर्सेज को सबके लिए यूज, यूटिलाइज करना है कि सब इससे जो है, अ, प्रभावित हो सके, सब इससे खुश रह सकें, खुश इन द सेंस मतलब सेटिस्फाई रह सकें, ठीक है। नेक्स्ट है that is a, next है that is a scarce means. उसने बोला था कि हमारे पास रिसोर्सेस है स्कैर्स हैं, रिसोर्सेस हमारे लिमिटेड हैं और ह्यूमन वांट्स हैं, अ, जो, जो, अ, ह्यूमन, ह्यूमन वांट्स हैं वो अनलिमिटेड है, ठीक है। तो second fundamental fact that economic life is, is to means, is means to satisfy human wants are limited, ठीक है। Means Refer to the various productive resources such as land, capital, etc., which are needed to produce and produce goods needed to satisfy human wants. So resources are said to be scarce. So इसने बोला बेसिकली इसमें इसका मतलब क्या है कि रिसोर्सेज स्कैर्स हैं और ह्यूमन वांट्स आर अनलिमिटेड है। यहाँ पे अनलिमिटेड होना चाहिए था, ह्यूमन वांट्स आर अनलिमिटेड, ठीक है। ह्यूमन वांट्स अनलिमिटेड हैं और स्कैर्स जो है बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज स्कैर्स हैं और अनलिमिटेड जो वांट्स हैं वो अनलिमिटेड है। तो उसकी वजह से हमारी एक स्कैरसिटी आ जाती है, प्रॉब्लम ऑफ स्कैरसिटी आ जाती है। उसकी वजह से हमें क्या है बेसिकली, अ, आप कह सकते हो जो सप्लाई और डिमांड में जो है डिफरेंस देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि आपकी डिमांड जो है वो बढ़ जाए ओवर द टाइम, सप्लाई आपकी कम रह जाए, उसकी वजह से आपकी इन्फ्लेशन हो सकती है मार्केट में, ठीक है, वो सब चीज़ें प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। तो ये इसका कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि हमें इकोनॉमी को इस हिसाब से स्टडी करना चाहिए। इकोनॉमी का पर्पस ये है कि कैसे अपने लिमिटेड रिसोर्सेज को सॉरी लिमिटेड रिसोर्सेज को अनलिमिटेड वांट्स में उसे कैसे बैलेंस किया जाए ताकि सब उससे जो है सेटिस्फाइड हो सकें, ठीक है। दिस इन अदर वर्ड्स एक prof, the this problem would not have arisen if the resources are available in unlimited. अगर अनलिमिटेड क्वांटिटी में हमारे पास रिसोर्सेज होते तो फिर तो कोई दिक्कत नहीं थी। जैसे आयरन है, है ना, आयरन से अब वेपन्स भी बनने, आयरन से हमें कील भी बनेगी, आयरन से इंफ्रास्ट्रक्चर भी बनेगा, रेलवे, कितनी चीज़ें बनेंगी। तो हमें यहाँ पे अपने आयरन को सही जगह पे अपने रिसोर्सेज को लगाना है क्योंकि हमारा स्कैर्स है, लिमिटेड है और हर और जो है नीड्स वो अनलिमिटेड है। लेकिन हमें इस हिसाब से अपने इस रिसोर्सेज को डिस्ट्रीब्यूट करना है ताकि हमारे कंट्री का वेलफेयर मैक्सिमम हो पाए, ठीक है, ये कहने का मतलब है। अब एक फ्रीडमैन थे, वो भी इकोनॉमिस्ट थे, वो कहते थे if the means are not scarce there is no problem at all, this is this there is a nirvana. तो स्कैरसिटी सब मेनली कहने का मतलब है जो स्कैरसिटी है वही सारी मेन जड़ है हर चीज़ की। इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स की मेन जड़ क्या है? स्कैरसिटी। अगर हम स्कैरसिटी को अच्छे से स्टडी कर लेते हैं तो एक इकोनॉमी का मकसद यही है कि स्कैरसिटी को अच्छे से स्टडी करे और गुड्स एंड रिसोर्सेज इस हिसाब से बनाए ताकि लोगों को एक सब मैक्सिमम लोग जो है उससे सेटिस्फाइड हो सकें, ठीक है। तो ये है। उसने ये भी बोला कि इकोनॉमी के अल्टरनेट यूज़ हैं, मतलब जो है सॉरी किसी भी कमोडिटी के अल्टरनेट यूज़ हैं। जैसे मैंने बोला था कि जैसे स्टील है, स्टील के कितने सारे यूसेस हैं, तो ऐसे बहुत सारे गुड्स हैं, जैसे लैंड है, उसको उसके बहुत सारे यूसेस हैं, या तो उसमें आप वीट उगा लो, या तो उसमें ऊपर आप कुछ फैक्ट्री बिल्ड कर लो, या तो उसको रोड्स बिल्ड कर लो, तो लेकिन है तो लिमिटेड लैंड, लैंड को तो इंक्रीज कर नहीं सकते हो, ठीक है। The use of scarce resources in the production is one of the commodity prevents it from the other commodity, therefore the society has to make decision. इसलिए एक सोसाइटी को डिसीजन लेना होता है कि कैसे अपने रिसोर्सेज को एलोकेट करे in production of various commodities. The production of the allocation of resources for the production of different commodities would not arise in the case if the resources are sorry not arise in the case the resources were used for the specific or single use, because in that case resources can be used for the production of that specific commodity only. For example, the film stars are adept in acting, they would prefer to act in the films only. तो ये कहने का मतलब है कि अगर उसका एक पर्पस एक सिंगल यूज है तो फिर तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर उसके मल्टीपल यूसेस हैं तो then it is a problem, ठीक है।
फिर हमें सोसाइटी को बेसिकली क्या करना पड़ेगा, चॉइस करनी पड़ेगी। तो वही बात आ गई यहाँ पे, चूज़ करना पड़ेगा। Since the resources are scarce and also capable of alternative use, कि एक रिसोर्स एक तो कम है, ऊपर से उसके इतने सारे यूसेस हैं, तो यहाँ पे हमें क्या करना पड़ता है, चॉइस करनी पड़ती है कि कहाँ हमें रिसोर्सेज लगाने हैं, कहाँ हमें एलोकेटिंग, कहाँ किस, किस रिसो-, किस रिसोर्सेज से क्या चीज़ प्रोड्यूस करनी है, ठीक है, ये सब चीज़ें हमें यहाँ पे देखना पड़ेगा। Human behaviour therefore involves, uh, some form of choice using the scarce resource for producing the different goods in such a way to maximise the gain. तो यहाँ पे हमें गुड्स ऐसा बनाना है ताकि कंट्री को मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन हो, कंट्री का मैक्सिमम, मैक्सिमम गेन हो, उसे लॉस ना हो, अपने रिसोर्सेज को इस हिसाब से लगाना है, ठीक है। ऑप्टिमल यूसेस ऑफ रिसोर्सेज, जिसे बोलते हैं ऑप्टिमल एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज, हमें रिसोर्सेज को ऑप्टिमल लगाना है ताकि कंट्री का वेलफेयर हो, यही economics है। So Robin has describe this a problem of econom-, econ-, economising scarce resources. तो रॉबिन्स ने क्या बोला कि जो हमारे जो रिसोर्सेस हैं वो लिमिटेड हैं और उसमें हमें चॉइस भी करनी है, उसके अल्टरनेट यूसेस हैं। तो ये तीन चीज़ वजह से उसने इससे बोला कि कैसे हम अपने स्केर्स रिसोर्सेज को इकोनॉमिक, इकोनॉमाइज कर रहे हैं, मतलब इकोनॉमाइजिंग कर रहे हैं, मतलब उसको कैसे हम प्रॉपरली यूज़ कर रहे हैं, एलोकेट कर रहे हैं ताकि कंट्री को मैक्सिमम गेन हो, ठीक है। तो नेक्स्ट है दैट इज़ अ नेक्स्ट है that is a economics as science. तो यहाँ पे रॉबिन्स ने economics एक साइंस माना है, उसने माना है कि सिस्टमेटिक नॉलेज है जिसे एक ह्यूमन एफर्ट से स्टडी किया जाता है, इसकी थ्योरीज होती हैं, इसके इकोनॉमिक लॉस आते हैं, इसके इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स फिर सॉल्व होती हैं, ठीक है। अब इसके मेरिट्स आप पढ़ सकते हैं, बहुत अच्छा है। एक तो लॉजिकल है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि ये फैक्ट है कि रिसोर्सेज स्कैर्स है। भले हम इंडिया की बात कर लें, यूएस की बात कर लें, ऐसी कोई कंट्री नहीं है जिनके पास रिसोर्सेज भरपूर हैं। किसी देश के पास कुछ कमी है, किसके पास, अगर इंडिया के पास ऑयल नहीं है, इंडिया के पास, अ, आपके दूसरे रिसोर्सेज अच्छे हैं, पानी वाटर रिसोर्सेज अच्छे हैं, तो दुबई को आपको गल्फ कंट्रीज़ के पास तो पानी नहीं है, है ना, उनके पास ऑयल बहुत है। तो यहाँ पे स्कैरसिटी तो हर चीज़ है किसी ना, और ओवरऑल आपकी गुड्स रिसोर्सेज की स्कैरसिटी तो है ही आपके पास, और ओवरऑल भी स्कैरसिटी है, ऐसा नहीं है कि ऑयल भी गल्फ कंट्रीज से बहुत ज़्यादा, किसी टाइम वो भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये लॉजिकल एक्सप्लेनेशन है इसका। नेक्स्ट ना यूनिवर्सल नेचर है, ऑब्वियसली पता है हर जगह ये प्रॉब्लम हर जगह है, भले रिच एंड पुअर, एक अमीर की भी अपनी एक देखो एक लिमिटेड एरिया है, भले उसका लिमिटेड उसका जो एरिया ज़्यादा है गरीब से, बट उसकी भी एक आउटर बाउंड्री है, कैपेसिटी है, गरीब की भले कम है तो सबके साथ है ये, भले कोई भी रिच पुअर सबको बेसिकली यहाँ पे प्रॉब्लम ऑफ चॉइस तो उसके पास आती है, स्कैरसिटी तो है ही है, ठीक है। नेक्स्ट है human science, it is a human science, क्योंकि जब वो जो, ए, Robbins point out that economics is a human science and not merely social science, तो इसने बेसिकली मेन फोकस को ह्यूमन को रखा है, ह्यूमन को, ठीक है, उसके बाद सोसाइटी आती है, वेरस मार्शल कहता है सोसाइटी पहले आती है, ठीक है। This is because the problem of choice and resource allocation is faced by individual. उसे पता है हर एक इंसान को ये प्रॉब्लम फेस होती ही होती है। जैसे मेरी सैलरी लिमिटेड है, आपके घर वालों की भी सैलरी लिमिटेड है, उस सैलरी लिमिटेड में आप बजट बनाते हो, बजट क्यों बनाते हो? ताकि आपकी सैलरी लिमिटेड है, अगर बजट नहीं होता फिर तो जो मर्जी जब मर्जी आप सामान आ रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बेसिकली ह्यूमन साइंस से आपका रिलेटेड कर, रिलेट करता है। फिर है wider view of economic activity, है ना, इसका वाइडर व्यू है, बहुत ज़्यादा वाइडर व्यू है अकॉर्डिंग टू रॉबिन्स। देखो इसमें क्या क्या चीज़ें आ जाती हैं, प्रोडक्शन आ जाता है, material of goods, material things आ जाती है, स्कैरसिटी हो जाती है, तो कहीं ना कहीं वाइडर है बेसिकली इसका, ठीक है।
क्योंकि इसमें पूरा प्रोडक्शन आ जाएगा आपका। नेक्स्ट that is a positive science. Positive science है Robin emphasis that economics a positive science. Economics a systematic body of knowledge which is a framework which basically देखो दो तरह की economics होती है, एक पॉजिटिव साइंस होता है, एक नॉर्मेटिव साइंस होता है। economics दो तरह की होती है, पॉजिटिव एंड नॉर्मेटिव। पॉजिटिव का मतलब है कि एक प्रॉपर सिस्टमेटिक ऑफ नॉलेज है economics, है ना, एक प्रॉपर इसमें थ्योरीज हैं, प्रॉपर एक सिस्टमेटिक बॉडी है, प्रॉपर इसमें चीज़ें हैं बेसिकली, ठीक है। So Robbins definition imparts at economist as a nature as a positive science, it regard economics to be neutral between the end. So ये न्यूट्रल है। According to Robbins economics does not tell the individual as what end should be achieved and what should be sacrifice. तो ये वो नहीं कहता economics कि क्या तुम्हें करना चाहिए, वो स्पेसिफिक नहीं बताता है कि आपके रिसोर्सेज लिमिटेड हैं, कि आपको ये करना चाहिए, वो डिपेंड्स ऑन यू कि आपको मैक्सिमम आपको कहाँ गेन हो रहा है, ठीक है। So it's का somewhat, somewhat it's a, uh, it is a neutral and it's a based on basically rational decisions, ठीक है। एक, एक, एक इंडिविजुअल को अपने रेशनल डिसीजन से, अपने वाइस डिसीजन से यहाँ पे चॉइस करनी पड़ेगी, ठीक है। इसके कुछ क्रिटिसिज्म है, again narrow, narrow <coughs> sorry narrow view है, क्योंकि इसमें क्या है बेसिकली इसने पूरे पूरे स्कैरसिटी को स्टडी कर लिया है, इसने वेल्थ को इग्नोर कर दिया है, है ना, वेल्थ को, वेलफेयर को इसने इग्नोर कर दिया बेसिकली। तो इसकी जो क्रिटिसिज्म है वो दूसरी जो इकोनॉमिस्ट हैं उसके जो प्लस पॉइंट है वो इसके क्रिटिसिज्म हो जाएगी, मैंने आपको बोला था, ठीक है। और ये न्यूट्रल है which is not possible. Many, uh, many contemporary economist believe that the economist are required to tell what is good, कि आपको बता, आपको बताना पड़ेगा अगर आप चॉइस कर रहे हो क्या चॉइस गुड है क्या गलत है, ठीक है। उसने ये नहीं बोला जैसे अब कि सिगरेट होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, सिगरेट तो गलत है बिल्कुल, है ना। मार्शल ने उस चीज़ को बोला, लेकिन इसने बिल्कुल ये चीज़ को चुप रहा इस चीज़ पे, इस चीज़ पे उसने कोई भी अपने थॉट्स नहीं दिए, इसने लो-, लोगों पे छोड़ दिया, क्लियर। और इसने बेसिकली पॉजिटिव साइंस पढ़ी है, उसने क्या पढ़ी economics को, पॉजिटिव साइंस, नॉर्मेटिव नहीं पढ़ी है। अगर आप नॉर्मेटिव पढ़ता तो उसमें वो ये पढ़ता, ये देखो नॉर्मेटिव साइंस का मतलब बेटा ये होता है, या पॉजिटिव, नॉर्म, पॉजिटिव साइंस का मतलब होता है बस एक आप पढ़ रहे हो, नॉर्मेटिव साइंस का मतलब होता है उसके रीजंस पढ़ना, ये क्यों हो रहा है, what ought to be, what should be, ये क्यों हो रहा है। बेसिकली यहाँ पे जजमेंट आ जाती है आपकी, आप जज करने लगते हो, तो जजमेंट उसने पढ़ी नहीं, उसने बस ये बोल दिया कि ये है economics, ये है, ये थ्योरीज है, बस ये है, बट क्यों हो रहा है, क्यों है, क्या है, वो सब उसने नहीं पढ़ा, ठीक है। तो this is basically his drawback. Restricted subject matter obviously बात है, अगेन वो रिस्ट्रिक्टेड है बिकॉज इसमें सिर्फ उसने स्कैरसिटी economics प्रॉब्लम्स को स्टडी किया, ठीक है। इसने जो है जो इंपॉर्टेंट इश्यूज है अनएम्प्लॉयमेंट, ये भी तो इकोनॉमी का पार्ट होता है, वो तो स्टडी नहीं किया, बस रिसोर्सेस आर स्केर्स, ठीक है, वो वही, वही बोला इसने, तो रिस्ट्रिक्टेड है कहीं ना कहीं, ठीक है। नेक्स्ट है that is a static definition. Static definition का यहाँ मतलब है कि the greatest effect of the Robin definition is pointed out by the critics that it is static in its context. According to critics Robin has taken the static view of the scarcity. तो उसने सिर्फ स्टैटिक, अगेन सेम चीज़ रिपोर्ट हो रही है कि static view of scarcity problem पड़ी है। Robin define does not take into the account of possibility of increase. अगर मान लो रिसोर्स बढ़ जाते हैं फिर क्या होगा, वो नहीं उसने बताया है, तब क्या करना चाहिए इकोनॉमी को, है ना। विद द इकोनॉमिक ग्रोथ हो सकते हैं हम अपने जो रिसोर्सेज को अच्छे कर ले, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हमारा ऑयल खत्म हो रहा है तो हम इलेक्ट्रिसिटी, हमारे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स आ गए हैं, तो वो सब उसने कोई डिस्कस नहीं किया कि फ्यूचर में उस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाएगा, या वो क्या पता फ्यूचर में वो प्रॉब्लम ही ना रहे, है ना। तो ये सब चीज़ें बिल्कुल फ्यूचर का जो है उसने कोई भी कंसिडर नहीं किया है, उसने स्टैटिक रखा है, ठीक है।
तो ये सारी चीज़ें हो गई आपकी। Next that is economics ऐसा साइंस, उसने भी economics ऐसा साइंस माना है कि साइंस ही है जिसमें कि ये आपका, लेकिन economics, लेकिन एक्चुअली में economics क्या है, साइंस भी है, आर्ट भी है। आपकी लॉज तो हैं, थ्योरीज तो हैं, लेकिन उसे कैसे अप्लाई किया जाएगा वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है। अगर आप एक, एक, एक मॉडल दो कंट्रीज में अलग-अलग, अगर अलग-अलग इंसान लगा रहे हैं तो हो सकता है उसके रिजल्ट वेरी करें, ठीक है। तो ये दोनों है बेसिकली, ये भी एक तरह की इसकी ड्रॉबैक मानी जाएगी। Okay, next that is a economic problem is may not always arise from the scarcity, की जो प्रॉब्लम आपकी जो, ए, जो ज़रूरी नहीं है कि इकोनॉमिक प्रॉब्लम स्कैरसिटी से ही हो, ठीक है। Some critics point out that economic problem does not always arise from the scarcity as suggested by Robbins, it is sometime arise from the abundance as well. कई बार क्या होता है, बहुत जब चीज़ें होती हैं उसकी वजह से भी चीज़ें स्कैर्स हो जाती हैं। जैसे कि ग्रेट डिप्रेशन ऑफ 1930, that it was, it was not a scarcity. जो डिप्रेशन आया था 1930 में बेटा, बहुत तगड़ा ग्रेट डिप्रेशन आया था, मतलब इकोनॉमिक डिप्रेशन आया था। उसकी वजह से क्या क्यों हुआ था, क्योंकि चीज़ों का ओवर प्रोडक्शन हो रहा था वहाँ पे, वहाँ तो स्कैरसिटी थी नहीं, इतनी ज़्यादा ओवर प्रोडक्शन हो गया था, इतना ज़्यादा ओवर प्रोडक्शन हो गया था, चीज़ें बिकना बंद हो गई, तो उसकी वजह से हम क्या है डिप्रेशन में चले गए। तो ये एक रीज़न था, तो वहाँ तो स्कैरसिटी थी नहीं, ठीक है। Next that is a best definition आप कह सकते हो, that is a my favourite और you can say everyone's favourite, growth oriented. तो यहाँ पे सामुएलसन कहते हैं कि रॉबिन्स की भी डेफिनेशन वो है बेकार, इनएडिक्वेट है, उन दोनों की तो इनएडिक्वेट सबने बोला ही। यहाँ पे ग्रोथ ओरिएंटेड मतलब यहाँ पे नॉट, मतलब यहाँ पे नॉट ओनली मतलब जो, मतलब जो वेल्थ है यहाँ पे सब चीज़ें उसने इंक्लूड कर ली बेसिकली रॉबिन्स ने, आप ये कह सकते हो, ठीक है। सो आप ये Samuelson has given the new definition of economics which has a growth oriented. तो ये पूरी डेफिनेशन है इसकी, आपको रटनी पड़ेगी। Economics study how the people society choose, तो इसमें ये भी आ गया, ठीक है। इसमें स्कैर्स रिसोर्सेज, प्रोडक्टिव रिसोर्सेज भी आ गए, अल्टरनेट यूसेस भी आ गए, commodities over distribute among the future. देखो फ्यूचर पीपल मतलब ग्रुप्स कि कैसे ग्रुप फ्यूचर में डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, सोसाइटी में डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए, लोगों में डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए अभी और फ्यूचर में, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट भी आ गया। तो कहीं ना कहीं ये बेस्ट डेफिनेशन आप कह सकते हो, इट इंक्लूड्स एवरीथिंग, ठीक है। तो इसको फटाफट आप फटाफट पढ़ लेंगे। सबसे पहले इकोनॉमिक प्रॉब्लम को आपको पता है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम आप मैंने ऑलरेडी बता दिया क्या होता है कि रिसोर्सेज स्कैर्स हैं, वांट्स अनलिमिटेड हैं, अल्टरनेट यूजेस हैं, तीन होती है इकोनॉमिक प्रॉब्लम ना, तो उसकी वो भी इसको स्टडी किया इसने बेसिकली। दूसरा लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव रखा, मैंने आपको बता दिया है कि कैसे बेसिकली रिसोर्सेज को हम गेन करेंगे, कैसे ग्रो करेंगे। जब इकोनॉमिक ग्रोथ की बात आती है तो फ्यू लॉन्ग टर्म के लिए होता है ना, विद कैसे हम ओवर द टाइम उसे एक्सपेंड करके कैसे रिसोर्सेज को लगा के, तो everything this has include Samuelson has included, ठीक है। So Samuelson has given the long term perspective of economic problem. Here lies with the superiority of definition over the Robbins. तो आप कह सकते हो कि सामुएलसन की डेफिनेशन रॉबिन्स से ऊपर है। Then next that is a dynamic approach. Dynamic approach, dynamic का मतलब होता है सिचुएशंस के साथ चेंज होना। तो इसने बोला कि सिचुएशंस के साथ चेंज होगा, जैसे जैसे इकोनॉमिक हमें ग्रो करनी है हम उस हिसाब से अपने आप को चेंज करते रहेंगे। तो इसने बेसिकली सब्जेक्ट मैटर वाइडन कर दिया economics का, ठीक है। Next that is a universal problem. उसने यूनिवर्सल प्रॉब्लम को स्टडी किया क्योंकि जो हमारी जो आप कह सकते हो स्कैर्स रिसोर्स एलोकेशन है, वो यूनिवर्सल प्रॉब्लम है, वो भी इसने इंक्लूड कर लिया। नेक्स्ट है कॉम्प्रिहेंसिव है, कॉम्प्रिहेंसिव कॉस्ट इसमें क्या है, मार्शल की भी आ गई, इसमें फ्यूचर ओरिएंटेड भी आ गई, सब कुछ इसमें आ गया, रॉबिन्स की डेफिनेशन भी आ गई, ठीक है। नेक्स्ट है that is a broader perspective, वही चीज़ है कि सारी डेफिनेशन का ये मिक्सअप है, इसमें प्रोडक्शन, कंजप्शन, एक्सचेंज, डिस्ट्रीब्यूशन सब कुछ इसमें आ गया है, ठीक है। तो ये हो गई हमारी सामुएलसन की, आप इंपॉर्टेंट हो गई, ठीक है। तो इसका आप ये आप स्टडी कर सकते हो इसमें से, बस ये बेसिकली कहने का मतलब है इसका कोई नेगेटिव क्रिटिसिज्म नहीं है क्योंकि इसके बाद कोई डेफिनेशन खास अभी आई नहीं है। तो रॉब सामुएलसन की बेस्ट डेफिनेशन है जिसके आपको मेरिट्स आपको अच्छे से पढ़ने हैं और उसके मेरिट्स आप कह सकते हैं या फीचर्स उसके पढ़ने हैं। अब यहाँ पे दो चीज़ होती है, एक माइक्रो economics और मैक्रो economics. ये बेसिकली स्टार्ट में होना चाहिए था लेकिन लास्ट में कर रखा है इन्होंने, पता नहीं क्यों। Subject matter of economics, economics दो हिस्सों में डिवाइड होती है बेटा, माइक्रो economics होती है और एक मैक्रो economics होती है। माइक्रो economics का मतलब होता है जब आप एक सिंगल इंडिविजुअल बिहेवियर को पढ़ रहे हो, मतलब इकोनॉमी देखो दो चीज़ों में डिवाइड होती है, एक तो सिंगल सिंगल यूनिट हो गया, जैसे single consumer, single producer, single market, वो होता है माइक्रो economics. अगर आप पूरे एक, पूरे कंट्री को एक साथ स्टडी कर रहे हो, जैसे नेशनल इनकम, पॉवर्टी हो गया, अनएम्प्लॉयमेंट हो गया, मतलब इकोनॉमी को अगर कंट्री के लेवल पे पढ़ते हो उसे मैक्रो economics बोलते हैं। अगर इकोनॉमी को इंडिविजुअल लेवल पे पढ़ते हो तो आपका क्या हो गया, वो माइक्रो economics हो गया, ठीक है। So micro economic studies of the economic behaviour of the individual and economic units and the individual economic variable. तो ये इसकी डेफिनेशन है माइक्रो economics का, आपको पता होनी चाहिए। बस इसमें आपको डेफिनेशन पता होनी चाहिए दोनों की, और दोनों में बेसिकली डिफरेंस क्या है। मैक्रो economics में भी क्या है, इसकी क्या है, बेसिकली ग्रीक वर्ड मैक्रो से आता है, इसका मतलब है लार्ज, इसका मतलब है आप पूरे इकोनॉमी को ऐसा होल पढ़ते हो, पूरे एक पूरे इकोनॉमी को एक ऐसा यूनिट पढ़ते हो। तो इसमें आपकी क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी, आपकी नेशनल इनकम आ जाएगी, आपका, आपकी, आपकी पूरी आपका ट्रेड आ जाएगा, आपका दूसरी कंट्रीज़ के साथ आपका क्या आ जाएगा, पूरा आपका R B I, reserve bank of India, banking पूरा आ जाएगा, पूरे जो कंट्री लेवल्स पे अनएम्प्लॉयमेंट आ जाएगा, पॉवर्टी आ जाएगा, ये सारी चीज़ें आपकी क्या है मैक्रो economics के अंडर आती हैं, ठीक है। तो आपके ये ट्वेल्थ क्लास में आपके ये पूरा पढ़ने वाले हो, तो इलेवंथ में आपकी है माइक्रो economics है। क्लियर हो गया। So sorry sorry micro and macro economics आपकी class 11th एंड ट्वेल्थ में आप अच्छे से पढ़ोगे। मतलब बेसिकली अभी यहाँ पे आपको ये समझना कि दोनों होती क्या है बस। अब दोनों में क्या डिफरेंस है, मैंने ऑलरेडी बता दी। Unit of study micro economics individual को पढ़ती है, इंडिविजुअल को पढ़ती है, और जो मैक्रो economics है वो पूरे कंट्री को पढ़ती है, ठीक है। तो micro economics individual, household, firms, industries, मतलब सिंगल सिंगल यूनिट्स को पढ़ती है। वेयरएज जो मैक्रो economics होती है वो कंसर्न ऑफ द पूरे कंट्री ऐसा होल होती है ना, कंट्री ऐसा होल या इकोनॉमी ऐसा होल। इनकी फोकस स्टडी बिल्कुल लिमिटेड होती है और इनकी जो मैक्रो economics की फोकस स्टडी ज़्यादा होती है, ठीक है, वेरी सिंपल। फिर जो पैरामीटर है सब्जेक्ट मैटर का, उसका जो पैरा बेसिक पैरामीटर होता है, आप कह सकते हो कि इसमें जो आप जो मैक्रो माइक्रो economics का नेशनल इनकम इसका बेसिक जो सॉरी जो प्राइस है वो क्या है आपका बेसिक पैरामीटर किसका है, माइक्रो economics का है। नेशनल इनकम आपका बेसिक पैरामीटर मैक्रो economics का है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, बस ध्यान रखना है, आपको पता होना चाहिए। Next that is a different perspective, okay ये हो चुका था।
सॉरी डिफरेंट पर्सपेक्टिव, हाँ इसके डिफरेंट पर्सपेक्टिव होते हैं। माइक्रो economics का मकसद अलग है पढ़ने का, मैक्रो economics का अलग है। सो माइक्रो economics का बॉटम अप व्यू बोलते हैं और जो मैक्रो economics है टॉप डाउन होता है। टॉप डाउन को हम मैक्रो economics बोलते हैं और बॉटम अप को क्या बोलते हैं, माइक्रो, क्योंकि बॉटम अप मतलब छोटी छोटी चीज़ों से हम ऊपर जाते हैं और इसमें हम ऊपर से नीचे आते हैं बेसिकली, ठीक है। और इसमें क्या क्या टेक्निक्स होती हैं, इसको देखो माइक्रो economics में हम जो इक्विलिब्रियम होता है, इक्विलिब्रियम मतलब इकोनॉमी की जो स्टेबल कंडीशन होती है वो पार्शियल इक्विलिब्रियम एनालिसिस होता है, और जो मैक्रो economics होता है वो जर्नल होता है, जर्नल या कासी, कासी जर्नल, मतलब ये पूरे कंट्री के लेवल पे स्टेबिलिटी पढ़ते हैं, यहाँ पे इंडिविजुअल लेवल पे स्टेबिलिटी पढ़ते हैं हम, ठीक है। ये पता होना चाहिए आपको। बाकी that's, that's more than enough. इन दोनों के इंटरडिपेंडेंस, दोनों इंटर, ये, ये है कि बेसिकली कहने का मतलब है माइक्रो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या मैक्रो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दोनों इक्वली इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, ठीक है। बोथ आर इक्वली इंपॉर्टेंट। जो मैक्रो economics होती है वो रिगार्डेड एज जूनियर पार्टनर, ध्यान रखना मैक्रो को जूनियर माना जाता है क्योंकि मैक्रो पूरी डिपेंड करती है आपकी माइक्रो पे, क्योंकि अगर इंडिविजुअल चीज़ें पढ़ोगे तभी उसको सबको मिला के फिर बाद में आप एक साथ पढ़ोगे ना, तो दोनों इक्वली और दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है बेसिकली, मैक्रो ज़्यादा डिपेंडेंट है। कहने का मतलब है both are important and both are interdependent on each other. This is basically you have to understand, that's it. ये आपकी चैप्टर की समरी है, इसको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इससे आपके सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। सब्जेक्ट मैटर में आपकी यहाँ पे एक क्वेश्चन आपका डिफरेंस आ सकता है, इनकी डेफिनेशन आ सकती है, ठीक है। तीन पॉइंट आप डिफरेंस के पढ़ लीजिएगा, बहुत है, इसकी डेफिनेशन पढ़ लेना। बाकी मेन इसका है जो डेफिनेशन है आपको, ये जो है मेन थिंग है, इसका क्रक्स है, ये अच्छे से पढ़ लीजिएगा। सो आई होप आपको लेक्चर पसंद आया होगा। Please do like, subscribe, comment, share please. So thank you so much, God bless you.